जय भारत दोस्तों मेरे नाम है जुनेद मेमन और स्भागत करता हूँ आपका इंडिनेस के आज के इस एपिसोड में इंडिनेस भारती ता हिंदुस्तानियत इसके बहुत सारे एपिसोड हमने बहुत पहले किये वे हैं पिछले कुछ दिनों जब कुविट लॉक्डाउन हु मैं आज आपको फिर से याद दिलाने आया हूं कि 15 अगस बहुत जल्दी नजदीक आ रहा है और हमारी जो मुहीम पिछले साथ साल से चल रही है मेरी छट पे तिरंगा रहने दे वह मुहीम अब बहुत बड़ी मुहीम बन गई है जानकर के बहुत खुशी हुई कि हमारे प कराने का प्लान बना रहे हैं एक छोड़ी सी कोशिश जो हमने साथ साल पहले की थी जिसमें आप जिसे बहुत लोग हमसे जुड़े रहे और हम हर बार 15 अगसा 26 जनवरी को अपनी घरों में अपनी च्छतों पर जंड़ा वंदन करते रहे हैं अब वो मुहीम हर घर लिए से हमारे प्रणामंधरी जी का क्यों हु사ने इस जरूध को समझा कि हम सबको को एक सूत्र में बाखने के लिए पूरे देश को देश भ़्पती की सूत्र के बादने के himself भाकूर रहे हैं तो अब हम हर घर तक कैसे पहुंचाएं और एकसाथ हम झूड़ कर कैसे इस तरक्की में और इस मुल्क के मुहबत में आगे बढ़ें लेकिन हमारी इस पूरी कोशिश की बीच में जो हमेशा जो समस्या रही है या हमारा जो एक स्टैंड रहा है कि सिर्फ तिरंगा लहराना हमारे लिए देशभक्ती नहीं है देशभक्ती वह है जिसमें हम अपनी का करके बैठें कि सरकार हमारे सारा काम करेगी तो यह संभाव नहीं है कि कभी भी यह देश तरक्की कर पाएगा हम सब को मिलकर के अपनी देश के लिए काम करना है और उसके लिए सबसे बड़ा जो जो पिन पॉइंट होता है वह कानून का माना का उलंगान नहीं करना चाहे वो कानून टैक्स के लेकर हो या कानून सडक पे चलने को लेकर हो, सिगनल तोडने को लेकर हो, ब्राइवरी को लेकर हो, रिश्वत खोरी, हर किसम का कानून, मतलब पूरी रोज मर्दा की जिंदगी में हम बहुत सारा ऐसे चीजों से गुजरते हैं, जिसका हम ध्यान नहीं जिसका हम लोग यह तो चलता है, अगर चलता है, अटिटूड में हम निकल जाते हैं, इस देश को अगर वाकई में दुनिया का सबसे बहतरीन देश जो बनाना है, तो उसमें कहीं न कहीं हम सब को मिलकर के भागीदारी करनी पड़ेगी, और मैं फिर से एक बार धन्यवाद करता हूं अपने उन सभी साथियों का, जो पिशले साथ साल से हमारे साथ जुड़े हैं, मेरी चर्पी तिरंगा वाली मुहीम में, और अब वो घरगर तिरंगा के रूप में सब के पास पहुँच रहा है, हमारे लिए वो एमोशन है, हमारे लिए वो हमेशा मेरी चर्पी प्रदानमंदरी जीर का दन्यवाद करना चाहता हूं कि इस मुहीम को उन्होंने समझा और इस सीरियसनेस को लेकर के इस जंडे की खोबसूर्ती को लेकर हर घर तक पहुचाने का यह जो काम शुरू किया है मैं सब चाहता हूं कि हम सब इसमें पूरा-पूरा हिस्सा ले हमारी मेरी शर्पित रेंगा रहने दे की मुहीम में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था कि हम अपने धर्मस्थानों पर भी जंडा लगाएं चाहें वो मंदिर हो मजजिद हो गुर्द्वारा हो चर्च हो जहां पर भी हो हम वहां भी जंडा वंदन करें और क्योंकि अभी तक मैं इस इंडिवीजुल या हमारे कुछ साथी मिलके कर रहे थे तो इस आवाज में शायद उतनी शक्ति नहीं थी पर आवाज में अब क्योंकि अब प्रथानमंत्री जी की आवाज भी जुड़ गई है तो मैं चाहता हूं कि हम लोग से घर के अलावा अपने धर्म स्थानो पर भी जंडा वंदन का प्रोग्राम करें ताकि यह देशभक्ति जो हमारे धर्म बन जाए देशभक्ति सिर्फ एक दिखावार रहकर नहीं जाया कि मैंने जंडा लगा लिया और मैंने देशभक्ति कर ली मैं आप जो हमारी जितने पुराने साथी जुड़ेवे हैं उनका अब फिर्शेक पर धन्यवाद करता हूं और लोगों में यह जागरिती फैला है कि हर घर तरंगा हर छट पर तरंगा लेराता रहे धन्यवाद साथ हुआ